तो hey you what's up guys welcome back to the channel everyone. Pro kabaddi season 8 के ऑक्शन में से UP uh, योद्धा की टीम ने Pardeep Narwal को यहां पर एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए में खरीदा है और Pardeep Narwal को प्रो कबड्डी के इतिहास का सबसे महंगा खिलाड़ी बना दिया है। uh, अब चलो बात करते हैं कि यूपी योद्धा की टीम ने यहां पर Pardeep Narwal को खरीदा है तो क्या यूपी योद्धा उनको कप्तान बनाएगी, कैप्टनसी ऑप्शन क्या रहने वाले हैं, आज के इस वीडियो में पूरी डिस्कशन करने वाले हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप भी जानना चाहते हो कि पटना पायरेट्स की टीम ने Pardeep Narwal को क्यों रिलीज किया और एफबीएम एफबीएम कार्ड क्यों नहीं यूज किया, तो इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, वो वीडियो आप जाके देख लेना, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। सो अब बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज बात करते हैं कि Pardeep Narwal कप्तानी करेंगे या फिर Nitesh Kumar यहां पर कैप्टनसी करने वाले हैं। कप्तानी का प्रबल दावेदार कौन है, यहां पर यूपी योद्धा किसको कैप्टन बनाएगी। तो यहां पर I think, मैं पहले ही बता रहा हूं, I think कि यहां पर Nitesh Kumar ही कप्तानी करेंगे, Nitesh Kumar ही कप्तानी कंटिन्यू करने वाले हैं। अब ऐसा क्यों, तो आपको यहां पर बता देता हूं कि पिछले सीजन ही यहां पर यूपी योद्धा की टीम ने Nitesh Kumar को कप्तानी दी थी, कप्तान बनाया था। पिछला सीजन मतलब 2019 में जो पीकेएल 7 हुआ था वहां पर यहां पर यूपी योद्धा ने कप्तानी दी थी Nitesh Kumar को। अब उनके कैप्टनसी रिकॉर्ड्स आपको बताऊं तो सीजन 7 में यहां पर Nitesh Kumar ने 23 मैचेस में, पूरे मैचेस में कप्तानी करी थी। 23 मैचेस में 13 मैचेस Nitesh Kumar की कप्तानी में जीती थी यूपी योद्धा, दो मैचेस ड्रॉ हुए थे, आठ मैच हारी थी और थर्ड पोजीशन पे यहां पर फिनिश किया था। एक स्ट्रॉन्ग फिनिश था, मतलब यूपी योद्धा ने अच्छा परफॉर्म किया था उस सीजन और Nitesh Kumar कप्तान ने भी यहां पर अच्छा परफॉर्म किया था, अच्छे डिफेंडर है वो। अब उधर बात करते हैं Pardeep Narwal की कि उनका कैसा सीजन रहा एज अ कैप्टन, तो उन्होंने पूरे ही पूरे 22 मैचेस में पटना पायरेट्स की कैप्टनसी करी थी, उसमें से सिर्फ आठ जीत उनके नाम लगी थी, एक ड्रॉ मैच था और 13 मैचेस वो हारे थे और एट्थ पोजीशन पे वो फिनिश किए थे। यानी कि पटना पायरेट्स का कोई बहुत अच्छा सीजन नहीं रहा था, कोई यादगार सीजन आप बिल्कुल भी नहीं कह सकते। तो as a captain Pardeep Narwal ने उतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया था, लेकिन हाँ as a raider, as a player उनका अच्छा सीजन गया था। वही मतलब उनके रेडिंग से I guess कुछ साढ़े तीन सौ पॉइंट्स वगैरह आए थे, तो वहां पर तो उनका बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था, रेडिंग वगैरह सब सही थी। लेकिन एज अ कैप्टनसी बात करूं, टीम को मेंटेन करने की बात करूं, तो वहां पर थोड़ा सा यहां पर स्ट्रगल करते हुए दिखाई दिए थे Pardeep Narwal. तो इसीलिए Nitesh Kumar यहां पर जो है वो अच्छे डिफेंडर भी है, मतलब एक टैक्टिकल कप्तान है Nitesh Kumar और एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। आप Pardeep Narwal को कप्तानी मत दो, से भी Pardeep Narwal के ऊपर हाई परफॉर्मेंस प्रेशर रहने वाला है, इतने करोड़ रुपए में बिके हैं तो उनको खुद ही को यहां पर लग रहा होगा कि परफॉर्म करना है, परफॉर्म करना है, तो वहां पर उनको फिर आप कैप्टेंसी दोगे तो हो भी सकता है कि Pardeep Narwal उतना अच्छा करे ही ना, उनकी रेटिंग वगैरह उतनी अच्छी ना हो, वो हर समय कप्तानी के बारे में सोचते रहे ऑन the mat, पूरे मैच में वो कैप्टनसी के बारे में सोचते रहे। तो यार मत दो, आप Nitesh Kumar से ही कप्तानी करो, Nitesh Kumar बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा, Nitesh Kumar कप्तानी करेगा, डिफेंडिंग करेगा, अपनी टीम को संभालेगा और Pardeep Narwal टू the front पूरा लीड करेंगे, टू the front पूरी अच्छी से रेडिंग वगैरह करने वाले हैं, तो आप कप्तानी मत देना। तो मेरी तरफ से मतलब एट the end यही बात है पूरी कि Pardeep Narwal को कप्तानी मत दो, Nitesh Kumar कप्तानी करेंगे, Nitesh Kumar अच्छी डिफेंडिंग करेंगे और Pardeep Narwal यहां पर पूरे माइंडसेट से अच्छे से खेलने वाले हैं और बहुत इंटरेस्टिंग सीजन ये यूपी योद्धा की टीम के लिए रहने वाला है। तो अब आपको क्या लगता है, क्या Pardeep Narwal को कप्तानी करनी चाहिए, क्या यूपी योद्धा को अपना कप्तान बदलना चाहिए, क्या Nitesh Kumar को कप्तानी से हटा देना चाहिए? नीचे आप कमेंट करके बिल्कुल से बताना आप जो भी सोचते हो। मेरी तरफ से आज की यही वीडियो थी। मेरा तो मानना यही है कि यूपी योद्धा को अपना कैप्टन कंटिन्यू रखना चाहिए, यूपी योद्धा को Nitesh Kumar को ही कप्तानी पे रखना चाहिए। अब आप जो भी सोचते हो नीचे बताना बिल्कुल यार। सो बस मेरी तरफ से आज की ये वीडियो थी, अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर देना, ऐसी ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, शेयर वगैरह भी कर देना अपने दोस्तों के साथ। सो मैं मिलूंगा आपसे अगली ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then have a great day and always keep smiling.